Hi good evening friends, welcome back. आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए सबसे पहले हम डेटा पॉइंट डिस्कस कर ले। तो अगर हम यहाँ पे कैश का डेटा देखें तो आपको दिखेगा एफ I S आज भी नेट सेलर है, लगभग 1450 करोड़ के आसपास इन्होंने कैश में सेलिंग की है। वहीं अगर हम बात करें डी I S की तो इन्होंने लगभग 2000 करोड़ के आसपास कैश में बाइंग की है। तो ये कंटिन्यूसली बाई कर रहे हैं और ये मार्केट को कंटिन्यूसली होल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। ये नहीं चाहते कि मार्केट अब और नीचे जाए और इस वजह से ये कंटिन्यूसली होल्ड कर रहे हैं। अगर हम बात करें डेरिवेटिव के डेटा की तो डेरिवेटिव में आपको दिखेगा जो क्लाइंट है वो आज के लिए लॉन्ग पोजीशन बनाते हुए दिखे, तो लगभग 8800 के आसपास इन्होंने लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट बनाया है। वहीं पे अगर हम बात करें डी I S की तो कोई खास एक्टिविटी नहीं है, इन्होंने भी हज़ार के आसपास लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट बनाया है। एफ I S future में आज एबसेंट थे, उन्होंने ना शॉर्ट में कोई एक्टिविटी की है ना लॉन्ग साइड पे की है। वहीं प्रॉप डेस्क अगर हम देखें तो यहाँ पे ये शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाते हुए दिखे, लगभग पचासी सौ के आसपास इन्होंने शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे क्रिएट किया। अगर हम देखें तो आठ हज़ार के आसपास, यहाँ नौ हज़ार के आसपास ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज हुआ, मार्केट ग्रीन में क्लोज हुई, तो ये एक लॉन्ग बिल्डअप की तरफ इशारा कर रहा है, आप देख सकते हैं। तो जो आज फ्यूचर में जो पोजीशन बनी है वो आपका लॉन्ग बिल्डअप की तरफ इशारा कर रहा है। अगर हम ऑप्शन के डेटा की बात करें तो क्लाइंट यहाँ पे थोड़ा बहुत शॉर्ट पोजीशन कैरी कर रहे हैं। यहाँ पे डी I S की कोई एक्टिविटी नहीं है, प्रॉप डेस्क की भी कोई एक्टिविटी नहीं है ऑप्शन के अंदर। और आज जो एफ I S है ये बेसिकली सिंगापुर के सिंगापुर एफ I S है, मतलब एशियन एफ I S है जो कि मार्केट पे बुलिश है और उन्होंने यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन क्रिएट किया है। और आप देखेंगे कल जो एफ आई शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट कल जो इन्होंने क्रिएट किया था, आप देख सकते हैं कल जो था लगभग छः लाख पंचानवे हज़ार के आसपास पोजीशन था, आज आपको दिखेगा ऑलमोस्ट सेम पोजीशन है। तो ये शॉर्ट पोजीशन ये अभी भी कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं और ये पोजीशन अभी लॉस में चल रहा है। इन्होंने सोलह हज़ार आठ सौ की कॉल राइट की हुई है और अभी लगभग अस्सी रुपये के आसपास ये लॉस में चल रहा है इनका पोजीशन। तो कल देखते हैं कि ये गिव अप करते हैं या फिर जो एशियन एफ I है वो गिव अप करते हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला कल का दिन। तो अगर हम यहाँ डेटा पॉइंट का कंक्लूजन निकालें तो आपको दिखेगा जो कैश का डेटा है वो आपको स्ट्रेंथ की तरफ इशारा कर रहा है, क्योंकि जो बाइंग का नंबर है वो सेलिंग के नंबर से ज़्यादा और डी I continuously by कर रहे हैं। फ्यूचर में अगर हम देखें तो फ्यूचर में भी आपको दिखेगा यहाँ लॉन्ग बिल्डअप की गई है, ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज हुआ, प्राइस इंक्रीज हुआ, तो लॉन्ग की तरफ इशारा कर रहा है। और यहाँ पे जो बड़ा प्लेयर है वो एफ I है, एशियन एफ I वो कल के लिए लॉन्ग पोजीशन कैरी कर रहे हैं। तो इनको ऐसा लगता है कि मार्केट का सेंटीमेंट स्ट्रॉन्ग रहने का चांसेस है। तो डेटा पॉइंट सजेस्ट कर रहे हैं कि मार्केट का जो सेंटीमेंट है वो स्ट्रॉन्ग रहने का चांसेस है, बट हम सिर्फ डेटा पॉइंट के बिहाफ पे कोई भी trade नहीं लेते, हम प्राइस एक्शन को जरूर देखते हैं। तो चलिए हम प्राइस एक्शन को डिस्कस कर ले। उससे पहले हम थोड़ा डाउ का चार्ट देख लें। कल हमने डाउ डिस्कस किया था कि डाउ पे हमें हम जो लेवल है बत्तीस हज़ार पाँच सौ के आसपास का लेवल हम एंटिसिपेट करके चल रहे थे। डाउ कहीं कल इस इस जगह के आसपास में या यहाँ पे शायद trade कर रहा था जब हमने डिस्कस किया था, हमने कल वीडियो बनाया था, तो हमने बोला था कि डाउ को आज यहाँ बत्तीस हज़ार पाँच सौ का लेवल रिटेस्ट करना है। यहाँ आने के बाद अगर डाउ यहाँ पे क्लोज होता है तो हम बहुत बड़ा गैप अप देखेंगे और इसके बाद हमें एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। तो कल ये मूव नहीं आया, बट ये मूव आज कंप्लीट हुआ। आप देख सकते हैं डाउ ने बिल्कुल यहाँ का हाई लगाया और then after अगर हम यहाँ पंद्रह मिनट के चार्ट पे देखेंगे तो आपको एक प्राइस एक्शन बनता हुआ दिखा। प्राइस एक्शन बन के ये सेलिंग के लिए नीचे आया और अभी मार्केट खुला हुआ है। तो देखते हैं क्या होता है, ये और नीचे क्लोज होता है या फिर ये ऊपर क्लोज होता है।
तो ये इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि अगर ये नीचे क्लोज होता है तो कल हम गैप डाउन आ जाएंगे और गैप डाउन आएंगे तो सेलिंग वापस से कंटिन्यू हो सकता है। अगर हम यहाँ चार्ट पे देखें तो हमने डिस्कस किया था कि अगर मान लीजिए कि हमें कोई बहुत बड़ा गैप अप मिलता है या गैप अप मिलता है तो हम सेलिंग के लिए ही प्रेफर करेंगे, और मैंने भी सेल किया था, स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ, मैं trade से बाहर हो गया। यहाँ पे आपको फर्स्ट हाफ में ही एक सेलिंग का मेरे को यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिला, मैंने यहीं पे शॉर्ट किया, but then after immediately stop loss trigger हो गया, मैं मार्केट से बाहर हो गया, फिर मैंने कोई trade नहीं लिया। इसके बाद फिर आप देख सकते हैं काफ़ी वॉलेटिलिटी हुई और सेकंड हाफ में मार्केट बहुत अच्छा रिकवर करके ऊपर को बंद हुआ। तो कल के लिए क्या प्लान ऑफ एक्शन होगा, आपको कल के लिए दिख रहा होगा। हमने ये भी डिस्कस किया था कि जो NIFTY का जो लेवल है वो अगर NIFTY अपसाइड में ऊपर को जाता है तो आपका 17,125 का लेवल है, इस लेवल को ये रीटेस्ट करेगा, फिर हमें यहाँ से एक सेलिंग देखने को मिल सकता है। आप देख सकते हैं आज का जो हाई है 17,127 के आसपास का है। तो कल हम क्या करेंगे, कल मान लीजिए आपको एक स्टेप यहाँ पे ट्रेंड लाइन भी आता हुआ दिख रहा है, हम लॉन्ग के साइड का अभी भी trade नहीं प्लान करेंगे। अब जो नेक्स्ट लेवल NIFTY का खुल रहा है वो 17,250 के आसपास का खुल रहा है, तो NIFTY यहाँ तक ट्रैवल कर सकता है, बट मैं लॉन्ग के trade में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, मैं लॉन्ग अभी नहीं करूंगा जब तक मुझे एक प्रॉपर कॉन्फर्मेशन नहीं दिखता। अगर आप डेली चार्ट में देखेंगे तो आपको यहाँ पे भी एक प्राइस एक्शन बनता हुआ दिखेगा कि एक डबल बॉटम का फॉर्मेशन टाइप का आपको दिखेगा कि एक आ, शायद अगर NIFTY इसके ऊपर निकलता है तो फिर एक पॉजिटिव सेंटीमेंट में NIFTY आ सकता है, बट इसके ऊपर NIFTY का क्लोज होना बहुत ज़रूरी है जो कि 17,250 का लेवल है और हम एंटिसिपेट कर रहे हैं कि वहाँ तक NIFTY शायद हमें देखने को मिले। तो अगर मान लीजिए NIFTY कल अपने को कहीं भी गैप डाउन मिलता है या फिर गैप अप मिलता है, हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे स्विच करेंगे और पाँच मिनट पे हम सेम प्राइस एक्शन यहाँ पे ढूंढेंगे जो हमने यहाँ पे देखा था। छोटा सा स्टॉप लॉस होगा, ये छोटे से स्टॉप लॉस से हम trade करेंगे तो हमें कोई भी पाँच मिनट पर अगर गैप अप खुलता है और पाँच मिनट पे कुछ इस टाइप का प्राइस एक्शन दिखता है या इस टाइप का प्राइस एक्शन दिखता है तो हम शॉर्ट के लिए प्रेफर करेंगे। स्विंग के ब्रेकडाउन के नीचे हम शॉर्ट करेंगे, इसके ऊपर का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन is to to के लिए हम प्लान करेंगे। अगर स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाता है तो हम trade से बाहर हो जाएंगे, हम कुछ भी और नहीं करेंगे, हम स्टॉक स्पेसिफिक देखेंगे, STOCKS में हमें trade मिलेंगे, फिर हम STOCKS को trade करेंगे इंस्टेड ऑफ इंडेक्स। अगर मान लीजिए दूसरा सिनेरियो ये होता है कि अगर NIFTY अपने को गैप डाउन मिल जाए, मान लीजिए NIFTY अपने को कल कहीं पे भी इसके नीचे गैप डाउन मिल जाता है, इस लेवल के नीचे 17,050 के नीचे अगर गैप डाउन मिलता है, गैप डाउन मिलने के बाद या हम वेट करेंगे एक पाँच मिनट का नेगेटिव कैंडल बनता है और उसका ब्रेकडाउन होता है तो हम इमीडिएट शॉर्ट कर सकते हैं। या फिर दूसरा ये हो सकता है कि थोड़ा बहुत, या फिर आपको एक इस टाइप का प्राइस एक्शन देखने को मिले, गैप डाउन मिलने के बाद NIFTY ऊपर को जाए, यहाँ पे रेजिस्टेंस हिट करे क्योंकि ये जो क्लोज है which act as a support और रेजिस्टेंस, तो ये रेजिस्टेंस का काम करेगा। यहाँ आने के बाद हमें एक प्राइस का अगर रिजेक्शन दिखता है तो हम स्विंग के ब्रेकडाउन पे वापस से शॉर्ट कर सकते हैं, ऊपर का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के लिए हम प्लान करेंगे और पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे हम स्टॉप लॉस को कंटिन्यूसली ट्रेल करते चलेंगे, जहाँ भी स्टॉप लॉस ट्रिगर होगा हम trade से बाहर हो जाएंगे। तो गैप अप, गैप अप के लिए और गैप डाउन के लिए हमने प्लान डिसाइड कर लिया। और NIFTY अगर मान लीजिए फ्लैट खोल के ऊपर निकलता है तो एक बाइंग का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ बाइंग करने के लिए तो मैं बाइंग नहीं करूंगा, बट आप कर सकते हैं। अगर फ्लैट खुलता है और फ्लैट खुलने के बाद मान लीजिए कहीं पे भी सत्रह हज़ार एक सौ छः सात से लेके एक सौ बीस के बीच में कहीं भी खुलता है और सत्रह हज़ार एक सौ सत्ताईस, एक सौ तीस के ऊपर निकलता है तो आप लॉन्ग कर सकते हैं। बीस से पच्चीस रुपए का stop loss one is to two के लिए आप यहाँ भी प्लान कर सकते हैं, बट मेक श्योर कि जो क्वांटिटी है उसको बिल्कुल रिड्यूस करके टेन परसेंट कर लीजिएगा या मैक्सिमम आप ट्वेंटी फाइव परसेंट कीजिएगा, उससे ज़्यादा लॉन्ग के साइड का trade नहीं लीजिएगा क्योंकि ट्रैप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। मैं नहीं करूँगा लॉन्ग का trade हालांकि।
अगर हम bank NIFTY की बात करें तो bank NIFTY में भी हमारा सेम प्लान ऑफ एक्शन दिखेगा, सेम प्लान ऑफ एक्शन रहेगा। अगर मान लीजिए bank NIFTY का भी यही टारगेट था हमारा thirty nine thousand, thirty nine thousand nine hundred twenty, ये एक रेजिस्टेंस लेवल था और वहीं से हमें सेलिंग देखने को मिला सेकंड हाफ में। तो अगर मान लीजिए bank NIFTY फ्लैट खुलता है, इसके ऊपर निकलता है, तो फिर bank NIFTY ऊपर में चालीस हज़ार दो सौ, तीन सौ तक का लेवल रिटेस्ट कर सकता है। मैं लॉन्ग के साइड में नहीं रहूंगा, बट अगर फ्लैट खुलने के बाद ऊपर निकलता है तो आप ट्रेड कर सकते हैं। पचास से साठ रुपये का stop loss one is to two के लिए प्लान कीजिएगा। मेरे लिए सबसे बेस्ट सिनेरियो ये होगा कि मुझे कहीं गैप अप मिल जाए, गैप अप मिलने के बाद मैं एक प्राइस एक्शन का वेट करूंगा और मैं शॉर्ट के साइड का ट्रेड देखूंगा, या फिर मुझे गैप डाउन मिल जाए, गैप डाउन मिलने के बाद यहाँ पे आके रेजिस्टेंस लेता है और इसके बाद मुझे कोई प्राइस एक्शन दिखता है तो मैं शॉर्ट करूंगा, या एक पाँच मिनट का रेड कैंडल क्लोज होता है और उस कैंडल के ब्रेकडाउन पे मैं शॉर्ट करूंगा, कैंडल के ऊपर का स्टॉप लॉस रख के। तो ऑलराइट फ्रेंड्स, आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा कि हमें कल NIFTY bank NIFTY में क्या करना है। अब चलिए STOCKS देख ले। तो पहला स्टॉक जो चार्ट पे अच्छा लग रहा है वो ग्रासिम लग रहा है। ग्रासिम में एक बाइंग का मोमेंटम हो सकता है। अ, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये कंटिन्यूसली लोअर लोज के फॉर्मेशन में आ रहा था, बट यहाँ पे एक ऐसा लग रहा है कि कुछ डबल बॉटम टाइप का फॉर्मेशन हो रहा है, तो बहुत बड़ा नहीं, हम एक शॉर्ट टर्म रैली यहाँ पे प्लान कर सकते हैं। तो अगर ये फ्लैट खुलता है छह सौ छह से लेकर छह सौ दस के बीच में कहीं पे भी खुलता है और छह सौ दस को क्रॉस करता है तो हम छह सौ दस पे इसको बाई करेंगे। यहाँ पे हम सात से आठ रुपये का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के लिए हम इसको प्लान करेंगे। नेक्स्ट स्टॉक अगर हम देखें तो अशोक लेलैंड, हमने कल भी इसको डिस्कस किया था और हमने कल भी इस पर शॉर्ट इनिशिएट किया था। बहुत बड़ा टारगेट नहीं मिला, बट हाँ ठीक है, ओके। कल हमने प्लान किया था कि अगर नीचे निकलता है एक सौ छत्तीस के नीचे तो हम सेल करेंगे, तो बहुत बड़ा नहीं मिला। बट अगर कल ये मान लीजिए फ्लैट खुलता है और वन थर्टी फाइव के नीचे निकलता है तो हम इसको वापस से शॉर्ट करेंगे। यहाँ पे हम डेढ़ रुपये का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के लिए हम इसको प्लान करेंगे। नेक्स्ट स्टॉक अगर हम देखें तो पॉलीकैब, यहाँ पे अगर ये फ्लैट खुलता है और फ्लैट खुलने के बाद अगर टू एट सिक्स जीरो के नीचे निकलता है, कहीं भी टू एट सिक्स फोर से लेकर सिक्स जीरो के बीच में खुलता है और टू एट सिक्स जीरो को ब्रेक करता है तो हम इसको इमीडिएट शॉर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हम आठ से दस रुपये का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के लिए प्लान करेंगे। इसका जो टारगेट है लगभग ट्वेंटी सेवन फोर्टी के आसपास का टारगेट निकल रहा है, तो यहाँ तक का ये रैली ये प्लान कर सकता है। बट हम अपना वन इस टू टू लेने के बाद जो बहुत कंजर्वेटिव है वो पंद्रह मिनट पे स्टॉप लॉस को ट्रेल करते चलिएगा, हर स्विंग पे आप स्टॉप लॉस को डाल के चलिएगा। और नीचे में कहीं पे भी अगर ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड के, ट्वेंटी एट हंड्रेड के आसपास क्लोजिंग अगर आ जाता है तो आप पोजीशन को कैरी कर सकते हैं, फिर आपको बड़ा टारगेट यहाँ पे देखने को मिल सकता है। अगर हम नेक्स्ट स्टॉक की बात करें तो डिक्सन, डिक्सन में भी आपको ये थोड़ा लाइक ऐसा लग रहा है कि ये बाइंग के साइड आ सकता है, बट अगर हम इसको देखें तो ये इस रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है कंटिन्यूसली पिछले आठ दस दिन से। तो अगर ये अभी अपर बैंड पे है और हमें यहाँ पे हायर बैंड पे एक सेलिंग का प्रेशर देखने को मिला, तो कल अगर ये फ्लैट खुल के टू, टू नाइन जीरो जीरो के नीचे निकलता है तो हम इसको इमीडिएट शॉर्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे दस रुपये का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू के लिए प्लान करेंगे, कोशिश करेगा वापस से यहाँ पे नीचे के बैंड को टेस्ट करने का, फिर हो सकता है कि ये यहीं पे ऐसे घूमता रहे, इसका देन आफ्टर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन जो भी देना है वो देगा, बट मेरे हिसाब से इसमें ब्रेकडाउन आना चाहिए। <coughs> सॉरी, तो हम इसको सेलिंग के साइड के लिए देखेंगे। अगर टू नाइन जीरो जीरो के नीचे निकलता है तो दस रुपये के स्टॉप लॉस से हम इसको शॉर्ट कर सकते हैं। और राइट फ्रेंड्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो जरूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपको किसी स्टॉक के बारे में कुछ भी पूछना है मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में स्टॉक का नाम मुझे कमेंट कीजिए। I be more than happy to answer all the questions regarding your stocks queries. So I hope you enjoyed this video. Thanks for watching. Good night.